दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Tata Power के साथ में टोटल में छह ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split, dividend and साथ ही साथ में Rights Issue अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है Sukhjeet starch and chemical limited. Sukhjeet starch and chemical का जो शेयर प्राइस है वो फाइव हंड्रेड रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड कल की वीडियो के अंदर मैंने आप सभी को बताया था कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया है एट रुपीस का, यानी कि हर एक शेयर के ऊपर में आपको आठ रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। और जो कंपनी ने एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट पहले अनाउंस करी थी वो ट्वेल्थ ऑफ जनवरी की थी। अब कंपनी ने एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट को अपडेट कर दिया है और जो नई एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो फिफ्टींथ ऑफ जनवरी की रहने वाली है। तो यहाँ पे आपको तीन दिन एक्स्ट्रा मिल गए हैं अगर आपको इस शेयर को परचेस करना हुआ, ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Sandur manganese and iron limited. इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है वो two thousand seven hundred and fifty two rupees के ऊपर में चल रहा है। एंड कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस करके रखा है फाइव इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको पांच स्टॉक्स एज अ Bonus मिलेंगे। टोटल में जो आपका एक स्टॉक है वो छह स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के कितने भी स्टॉक्स हो, आपको हर एक स्टॉक के ऊपर में पांच स्टॉक्स का Bonus दिया जाएगा। एंड अभी तक कंपनी ने Bonus को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस नहीं करी है। जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है जेन फार्मा लिमिटेड। जेन फार्मा का जो शेयर प्राइस है वो फाइव पॉइंट फाइव टू रुपीस के ऊपर में चल रहा है। जी हाँ, पांच रुपए का एक पेनी स्टॉक है। एंड इस कंपनी ने यहाँ पे राइट इश्यूज अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, और यहाँ पे जो राइट इश्यूज का प्राइस रहने वाला है वो वन पॉइंट सेवन फाइव रुपीस का रहेगा। अब one is to one right issues का मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो आप इसी कंपनी का एक और स्टॉक परचेस कर पाएंगे, वो भी सिर्फ और सिर्फ one point seven five rupees पर शेयर के हिसाब से, जो कि करंट मार्केट प्राइस से काफी ज्यादा अच्छा खासा डिस्काउंट है। तो बेशक आपके पास में इस कंपनी के कितने भी शेयर्स हो, जितने शेयर्स आपके पास में हैं उतने ही आप नए शेयर्स जो है वन पॉइंट सेवन फाइव रुपीज के हिसाब से बाय कर पाएंगे। एंड यहाँ पे राइट इश्यूज को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो नाइन्थ ऑफ जनवरी की रहने वाली है। तो आपके पास में गिने चुने दिन मौजूद हैं अगर आपको जेन फार्मा के शेयर को परचेस करना हुआ, ताकि यहाँ पे आपको इसके राइट इश्यूज का बेनिफिट मिल पाए। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Trishakti industries limited. Trishakti industries का जो शेयर प्राइस है वो वन हंड्रेड एंड फिफ्टी थ्री रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस करके रखा है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो वो टोटल में पांच स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के कितने भी स्टॉक्स हो, आपका हर एक शेयर यहाँ पे पांच पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सिक्सटीन्थ ऑफ जनवरी की रहने वाली है।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Waaree renewable technologies limited. Waaree renewable tech का जो शेयर प्राइस है वो 2458 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है ट्वेंटी ऑफ जनवरी को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो stock split को लेकर के रहने वाला है। अब 20 जनवरी को अगर कंपनी वन इस टू टेन या फिर टू इस टू टेन के रेशियो से stock split अनाउंस करती है तो डेफिनेटली स्टॉक के अंदर में हम लोगों को एक शानदार तेजी देखने को मिल सकती है। तो जरूर से वारे रेन्यूएबल टेक्नोलॉजीज के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा और खासकर 20 जनवरी के दिन इस शेयर के ऊपर में नजर बना के रखिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Tata power limited. Tata power का जो शेयर प्राइस है वो 337 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड Tata Power की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। बेसिकली यहाँ पे प्रभुदास लीलाधर करके काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है एंड प्रभुदास लीलाधर की जो टेक्निकल रिसर्च टीम की वाइस प्रेसिडेंट है वो है वैशाली पारेख। अब वैशाली पारेख ने जो है Tata Power के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो 355 रुपीस का दिया है। तो लगभग 337 रुपीस से लेकर के 355 रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे प्रभुदास लीलाधर एक्सपेक्ट करके चल रहा है Tata Power के शेयर के अंदर में। और साथ ही साथ में प्रभुदास लीलाधर ने यहाँ पे स्टॉप लॉस भी रिकमेंड किया है जो कि 332 रुपीस का है। तो एक प्रॉपर ब्रोकरेज कॉल यहाँ पे जो है प्रभुदास लीलाधर की तरफ से निकल करके आ रही है Tata Power के शेयर के ऊपर में। अब यहाँ पे देखा जाए तो टारगेट इतना बड़ा है नहीं, आने वाले एक से दो दिन या फिर दो से तीन दिन के अंदर में हमें ये टारगेट अचीव होता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो जरूर से Tata Power के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा because long term perspective wise भी कंपनी काफी स्ट्रांग है, तो आज नहीं तो कल आपको डेफिनेटली एक अच्छा प्रॉफिट बना करके देगी। बाकी जरूर से Tata Power को वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। इसके अलावा आपको जिस भी शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट्स का बेनिफिट मिल पाए तो आपको उस स्टॉक को उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही छह स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.